मालिक, क्या इस बार भी लेट होगा पगार?
पप्पू का, राजू का, छोटू का, सबके पगार का हिसाब करेगा तेरा मालिक मिनटों में।
वो कैसे?
PagarKhata के आकर्षक फीचर्स के साथ, क्योंकि स्टाफ खुश रहेगा तभी तो बिजनेस आगे बढ़ेगा।
आज ही PagarKhata डाउनलोड करें।
उत्तराखंड को नया मुख्यमंत्री मिल गया है। बुधवार 10 मार्च 2021 को भारतीय जनता पार्टी के विधायक दल ने तीरथ सिंह रावत को अपना नेता चुन लिया। वे अगले एक साल के लिए राज्य की बागडोर संभालेंगे। ये तो सभी जानते हैं कि बीजेपी का कोई भी बड़ा फैसला उसके सबसे बड़े नेता यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हाँ या ना के बिना नहीं लिया जा सकता। कुछ एक राज्यों को छोड़ दें तो मई 2014 के बाद बीजेपी ने जिस राज्य में भी विधानसभा चुनाव जीता या जोड़ तोड़कर सरकार बनाई, वहां पीएम मोदी की पसंद से ही मुख्यमंत्री चुना गया। विधायक दलों में तो बस औपचारिकता निभाई जाती है। सीएम बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व या कहें नरेंद्र मोदी पहले ही तय कर देते हैं। तीरथ सिंह रावत का नाम भी उन मुख्यमंत्रियों में शामिल हो गया है, लेकिन ऐसे भी मौके आए हैं जब पीएम नरेंद्र मोदी को अपनी पसंद के मुख्यमंत्री को हटाना पड़ा है। Trivendra Singh Rawat इसका ताज़ा उदाहरण है। उनसे पहले पीएम मोदी को दो और मुख्यमंत्रियों को उनके पद से हटाना पड़ा था। इनमें एक है Anandiben patel और दूसरे हैं manohar parrikar. इस वीडियो में हम उन्हीं दो मौकों के बारे में आपको बताएंगे। सबसे पहले बात Anandiben patel की। मई 2014 में देश का प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी को Gujarat का मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ा। उनके रहते इस पद पर किसी और नेता को देखने की कल्पना किसी ने नहीं की थी। जाहिर है ऐसे में नए मुख्यमंत्री का चुनाव बीजेपी के लिए बड़ा सवाल बन गया था। मोदी के पास इसका जवाब था। उन्होंने Anandiben patel को सीएम बना दिया। उन पर मोदी को कितना भरोसा था इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उन्नीस सौ सत्तासी में Anandiben patel को राजनीति में खुद मोदी ही लेकर आए थे। लेकिन आनंदीबेन मोदी की तरह लंबे समय तक सीएम नहीं बनी रह सकी। 22 मई 2014 को सीएम पद की शपथ लेने के दो साल बाद यानी अगस्त 2016 में उन्होंने इस्तीफा दे दिया। उन्होंने खुद ही इसकी इच्छा जताई थी, ये कहते हुए कि नवंबर 2016 में वे 75 साल की हो जाएंगे। उस समय बीजेपी में बुजुर्ग नेताओं को बड़ी और प्रमुख जिम्मेदारियों से मुक्त करने की मुहिम सी चल रही थी। ये मुहिम भी नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में ही शुरू हुई थी। लेकिन जानकार आनंदीबेन के इस्तीफे की दूसरी वजहें गिनाते हैं। उनका कहना है कि मोदी के केंद्र में जाने के बाद Gujarat में बीजेपी की दलित और पटेल कम्युनिटी पर पकड़ लगातार कमजोर हो रही थी। ऊना कांड ने दलितों के मन में बीजेपी सरकार के प्रति गुस्सा भर दिया था। वहीं आरक्षण के मुद्दे पर शुरू हुए पाटीदार आंदोलन ने बीते दो दशकों से बीजेपी के साथ रहे पाटीदारों को उससे दूर कर दिया था।
आंदोलन के दौरान पूरे Gujarat में सरकार को कड़े विरोध और हिंसा का सामना करना पड़ा था। Anandiben patel को लेकर राय बनने लगी थी कि वे ये सब हैंडल नहीं कर पा रही थीं। CM रहते नरेंद्र मोदी भ्रष्टाचार के आरोपों से मुक्त रहने में सफल रहे थे, लेकिन Anandiben patel और उनकी बेटी अनार पटेल पर करप्शन के आरोप लगे थे। मामला 2010 का था। तब Anandiben patel Gujarat की रेवेन्यू मिनिस्टर थी। इकोनॉमिक्स टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक तब 422 एकड़ की एक ज़मीन कथित रूप से अनार पटेल के एक बिजनेस पार्टनर को बानवे प्रतिशत डिस्काउंट पर दे दी गई थी। मार्च 2016 में जब मीडिया के में रिपोर्ट्स प्रकाशित हुई तो आनंदीबेन को लेकर पार्टी में बेचैनी पैदा होने लगी। हालांकि पार्टी ने उन्हें 2017 के विधानसभा चुनाव तक प्रदेश की मुखिया बनाए रखना तय किया था, लेकिन फिर जुलाई 2016 में ऊना में चार दलितों को अर्धनग्न कर पीटे जाने की घटना सामने आई। इसके बाद Gujarat के दलितों ने सरकार के खिलाफ जबरदस्त आंदोलन छेड़ दिया। वैसे Gujarat में दलितों की आबादी सात प्रतिशत है और वे पारंपरिक रूप से बीजेपी की वोटर भी नहीं रहे, लेकिन उत्तर प्रदेश में उनकी संख्या राज्य की कुल आबादी का इक्कीस प्रतिशत है। पार्टी उस समय उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में दलितों को का वोट हासिल करने के लिए पूरा जोर लगा रही थी। ऊना की घटना और उसके बाद हुए आंदोलन से इस कोशिश पर भी पानी फिरने का अंदेशा था। उन दिनों आगरा में हुई एक रैली में इसकी झलक भी देखने को मिली थी। रैली को तत्कालीन बीजेपी अध्यक्ष और मौजूदा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह संबोधित करने वाले थे। आगरा में दलितों की संख्या काफी ज्यादा है। पार्टी ने चालीस हजार दलितों को रैली में लाने का प्रोग्राम बनाया था, लेकिन आए हजार से भी कम। ऐसे में पार्टी ने यूपी चुनाव को लेकर कोई भी खतरा नहीं मोल लेने का फैसला किया। बीजेपी और नरेंद्र मोदी को Gujarat में अपनी पसंद की नेता को समय से पहले ही मजबूरी में CM पद से हटाना पड़ा। वैसे कुछ जानकार ये भी कहते हैं कि Anandiben patel के इस्तीफे की असल वजह उनकी और अमित शाह की अंदरूनी लड़ाई थी। Gujarat की राजनीति पर नजर रखने वाली पत्रकार गोपी मनियार बताती हैं, इसकी वजह अमित शाह और Anandiben patel के बीच चल रही अंदरूनी लड़ाई थी। 2015 में पाटीदार आंदोलन हुआ। आनंदीबेन पाटीदार समाज से थी। ऊना कांड के बाद दलित आंदोलन शुरू हुआ। फिर अल्पेश ठाकुर ने एक ओबीसी आंदोलन शुरू कर दिया था। इन सबको लेकर अमित शाह का जो एंटी आनंदीबेन ग्रुप था वो काफी एक्टिव हो गया था। फिर उनके बच्चों पर करप्शन के आरोप पहले ही लगे थे। इन सब के चलते आनंदीबेन को इस्तीफा देना पड़ा। गोपी मनियार ने आगे बताया, अमित शाह और उनके लोग जब आनंदीबेन को हटाने में लगे थे तो उन्होंने कहा था कि वे इस्तीफा आराम से दे देंगे, लेकिन अगला CM उनकी पसंद का यानी पाटीदार समाज के नेता नितिन पटेल बनेंगे। मगर इसमें भी खेल हो गया था। हमें सूत्रों ने बताया था कि नरेंद्र मोदी ने आनंदीबेन से कहा था कि जो अमित शाह कह रहे हैं उसे मान लीजिए। बाद में उन्हें गवर्नर बना दिया गया। आनंदीबेन के जाने की वजह अमित शाह थे, हालांकि बाकी चीजें इकट्ठा हो गई थी। अब बात कर लेते हैं manohar parrikar की। Gujarat में जिस तरह नरेंद्र मोदी के अलावा कोई और बीजेपी नेता मुख्यमंत्री पद का विकल्प नहीं रहा, उसी तरह manohar parrikar के जीवित रहने तक Goa का कोई और बड़ा बीजेपी नेता CM पद का दावेदार नहीं रहा। उन्होंने 2014 में मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया जरूर था, लेकिन ऐसा करने की मजबूरी त्रिवेंद्र रावत या Anandiben patel के मामलों से बिल्कुल अलग थी। दरअसल 2014 के लोकसभा चुनाव के बाद प्रधानमंत्री बने नरेंद्र मोदी की कैबिनेट में रक्षा मंत्रालय संभालने के लिए कोई उपयुक्त नेता नहीं मिल रहा था। कई महीने इसका अतिरिक्त प्रभार दिवंगत अरुण जेटली ने संभाला था, जो पहले ही वित्त मंत्रालय जैसा बड़ा और महत्वपूर्ण मंत्रालय देख रहे थे। ऐसे में रक्षा मंत्री के रूप में manohar parrikar का नाम सामने आया था। पर्रिकर पार्टी के अनुशासित नेता के तौर पर जाने जाते थे। केंद्रीय नेतृत्व की तरफ से उन्हें दिल्ली आने का बुलावा आया तो उन्होंने CM पद की कुर्सी छोड़ दी। हालांकि तीन साल बाद वे वापस goa लौटे और तीसरी बार CM पद की शपथ ली। कैंसर के चलते 17 मार्च 2019 को मृत्यु होने तक वे goa के मुख्यमंत्री रहे। हमने पर्रिकर के 2014 में CM की कुर्सी छोड़ने और 2017 में उन्हें फिर CM बनाए जाने के पीछे के वजहों पर बात की पत्रकार और लेखक माया भूषण नागवेंकर से। उन्होंने manohar parrikar के जीवन पर एक किताब लिखी है, नाम है an extraordinary life, a biography of Manohar Parrikar. Maya Bhushan ने हमें जो बातें बताई वे बीजेपी की राजनीतिक नहीं बल्कि योग्यता से जुड़ी मजबूरी की ओर इशारा करती हैं। माया भूषण ने कहा, इस बात पर हमेशा चर्चा होती रही कि बीजेपी में योग्यता की कमी है, लेकिन व्यक्तिगत रूप से पर्रिकर के मामले में ऐसा नहीं था। वे आईआईटी से पास आउट थे, मीडिया में उनकी छवि अच्छी थी, करप्शन के चार्ज उन पर नहीं थे। एक राज्य से किसी नेता को हैंडपिक करके लाना बताता है कि बीजेपी में वाकई में टैलेंट क्राइसिस था। लेकिन केंद्रीय कैबिनेट का हिस्सा बनकर राष्ट्रीय राजनीति में शामिल होने के बाद पर्रिकर ने वापस goa जाने का क्यों पसंद किया, इस सवाल पर मायाभूषण बताते हैं, 2017 के goa विधानसभा चुनाव से पहले प्रदेश बीजेपी के नेतृत्व में काफी इशू हो गए थे। तत्कालीन CM लक्ष्मीकांत पारसेकर पर्रिकर के करीबी नेताओं को चैलेंज कर रहे थे। उधर goa में पर्रिकर की जो पोजीशन थी बीजेपी में, उसे कोई चुनौती नहीं दे सकता था। इस माइंडसेट के चलते उन्हें दिल्ली में बहुत तकलीफ होती थी। यहाँ वो दरबारी हो गए थे, goa में पूरे बॉस थे, दिल्ली में ऐसा नहीं था। और उनके जैसे नेता को मोदी की पॉलिटिक्स सूट नहीं करती थी। वे goa में बहुत खुश थे। 2017 उनके लिए आइडियल कंडीशन लेकर आया और वे वापस आ गए। मायाभूषण ने एक दिलचस्प बात भी कही। उनकी माने तो 2017 में goa वापसी की जमीन manohar parrikar ने खुद तैयार की थी। वे कहते हैं, इसके लिए उन्होंने ऐसी स्थिति खुद बनाई। मैं पहला पत्रकार नहीं हूं जो ये कह रहा है। लोकल लेवल पर ऐसा कईयों ने कहा है। आप याद करें और तो उस इलेक्शन से पहले नितिन गडकरी ने एक बात छेड़ी थी कि सेंट्रल का कोई आदमी CM बन सकता है। हमने मायाभूषण से यह भी पूछा कि manohar parrikar की goa वापसी के लिए रफाल मामले से जुड़े विवाद को जिम्मेदार ठहराना कितना सही है। उन्होंने कहा, मैं ईमानदारी से कहता हूं कि मेरे पूरे शोध में ऐसी कोई बात नहीं आई थी। अब आखिर में बात करते हैं एक संयोग की। पीएम मोदी की पसंद से मुख्यमंत्री बने नेताओं से इस्तीफा लेने का एक और कारण, या कहें कि संयोग हो सकता है, वो ये कि अगर बीजेपी गलत कारणों के चलते विवादों में आए किसी मुख्यमंत्री का समय रहते इस्तीफा ले लेती है तो चुनाव में उसे इसका फायदा मिल जाता है। ऐसा कहने वाले Anandiben patel और झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास का उदाहरण देते हैं। 2016 में Anandiben patel को हटाने का फैसला 2017 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी के लिए सही साबित हुआ था। पार्टी ने कांटे के चुनाव में जीत हासिल कर Gujarat में अपनी सत्ता बरकरार रखी, लेकिन रघुवर दास को बीजेपी नेताओं की नाराजगी जगजाहिर होने के बाद भी CM पद पर बनाए रखा गया था। इसका नतीजा 2019 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी झारखंड की सत्ता गंवा बैठी। खुद रघुवर दास अपनी सीट नहीं बचा पाए थे। अब उत्तराखंड में अगले साल चुनाव है, शायद बीजेपी वहां झारखंड जैसा हश्र नहीं चाहती थी, इसीलिए ये फैसला लिया गया। आपके लिए ये जानकारी लाए थे हमारे साथी दुष्यंत। देखते रहिए The Lallantop.